So the first step is camera lens for smartphone इस smartphone camera lens में आपको 3 lens मिल जाती हैं जो फिस आई, wide angle and macro जैसे digital SLR या DSLR में अलग लग lens लगा कर फोटो और वीडियो की quality को increase किया जाता है वैसे ही आप इन 3 lens को combination करके अगर आप यूज करते हैं अपने smartphone के camera में तो आप भी अपने mobile phone photography या वीडियो क्राफिक को अच्छी तरह से enhance कर सकते हैं तो सबसे पहले मैं आपको wide angle lens यूज करके दिखाता हूँ कि lens को use करने के बाद और बिना lens को use किये बिना camera में क्या difference आता है तो उसे में आप ये lens use कर सकते हैं और अब मैं आपको macro lens यूज करके दिखाता हूँ जो कि इस lens kit का सबसे best lens है इसको use करके आप काफी detail macro source ले सकते हैं जैसा कि आप screen पर देख सकते हैं कि कितना ज़्यादा detail और clear footage आ रही है मैं जो phone use कर रहा हूँ इस video को suit करने में वो दो साल पुराना Mezoo M2 Note है तो आप अंदाजा लगा सकते हैं कि अगर आप इसे newly launched 30MP वाला किसी भी best phones में use करते हैं जो भी अभी market में चल रहा है उसमें use करके आपको इस lens से कितना ज़्यादा detail है और clear footage मिलेगा near about आप एक सस्ते DSLR जैसी macro source ले सकते हैं इस lens को use करके अपने smartphone के camera से और जो last lens है वो है fish eye lens इस lens को use करके आप एक dramatic या ball type photos ले सकते हैं जो की उतना खास नहीं है बट बाकि जो दो lens है उन्हें use करके आप जरू satisfying feel करेंगे और आपको काफी अच्छा result भी मिलेगा especially macro lens से और ज गैजट में दिखाने जा रहा हूं वो सायद आपके 1000 रुपए save कर दे क्योंकि अभी जिस किसी mobile में आप ये video देख रहेंगे उसकी price minimum लगभग 1000 रुपीज से उपर होगी और average आज कर लोग कम से कम 6-7000 की mobile use करते ही है and as you know दिन पर दिन mobile का size बढ़ते ही जा रहा और लोग जैसा कि अब देख सकती कि मेरे यूफोरिया का screen crack हो चुका है मेरे हाँ से किरकर अगर ये product मेरे पास थोड़ा जल डिलीवर हुआ रहता है तो सायद आज सूरेश को cancer ना हुआ रहता इस product के glue cover को निकाल कर इसे अपने mobile के back side में middle से थोड़ा नीचे चीपका दे और अब आ मैंने इस से छोटा और useful mobile accessory नहीं देखा वो भी 100 उपीस में ये 3.5 mm headphone jack जैसा pin आपके headphone port में in होगा उसके बाद आप इसे एक remappable button मतलब कि आप इस accessory के app को install करके इस extra button को 4 तरीके या 4 extra physical button की तरह use कर सकते हैं जैसे कि आप अगर इसे एक बर प्रेस करते हैं तो क्या होना चा बहुत useful and important accessory लगा मुझे क्योंकि बहुत से बार आपको अचानक से flashlight की जरूरत पढ़ जाती या किसी चीज की photo लेने पड़ती या video capture करना होता है suddenly या अचानक तो उससे मैं आपको phone को unlock करके app को खोचके उसे open करने में समय लग जाता है और सही सही में में आपका सही काम हो नहीं पाता है बट इसे set करने के बाद आप as fast as possible एक remappable button से suddenly या fastly अपने phone में एक process कर सकते हैं वो कुछ भी हो सकता है like ram clear करना video shoot करना photos क्लिक करना या किसी को call लगाना या किसी app को open करना या आप ये list check कर सकते हैं 100 उपीस में इससे ज़्यादा value for the price सभी gadgets में नहीं मिलता ह और ये gadgets उनहीं list में से एक है और अगर आप इसे purchase करना चाहते हैं तो आप as always based by links आपको description box में मिल जाएंगे बट उससे पहले मैं आपको एक और बहुत ही जाता useful product और last gadget में दिखाना चाहूंगा जो है ये mobile flexible stand जिसे आप एक third hand की तरह use कर सकते हैं first of all इसकी build quality या जिस material से ये बना है वो बहुत ही ज़्यादा flexible है including plastic और जो aluminum wire यूज किया गया है इसकी flexibility के लिए और ये आप देखकर ही समझ गयों कि इस product की quality कैसी है ये gadget उन लोग लिए बहुत ही ज़्यादा useful हो सकते है जो अपने phone पे media consume या ज्यादा वीडियो या movies देखते है long time तक